आज हम न्यूलैंड लैब के बारे में डिस्कस करेंगे। तो न्यूलैंड लैब ये एक एपीआई मैन्युफैक्चरर है। अलग अलग तरीके के वो एपीआई जो है वो मैन्युफैक्चर करते हैं, जैसे कि स्पेशलिटी टाइप के उनके कुछ एपीआईज है। इसके अलावा प्राइम सेगमेंट के यानी Prime APIs है। और थर्ड जो business segment है वो CMS business segment है, यानी कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग के रिलेटेड उनका एक business segment है। तो ये जो अलग अलग business segments है न्यूलैंड लैब्स के, इसके बारे में ये वीडियो हम काफ़ी डिटेल में डिस्कस करेंगे। इसके पहले मैंने और एक वीडियो अपलोड किया था जो आरती ड्रग्स के रिलेटेड था। तो आरती ड्रग्स का जो business segment है वो आप देखोगे तो वो भी एपीआई सेगमेंट में आ जाता है। तो ये जो वीडियो आपने यदि देखा नहीं होगा तो पहले वो वीडियो आप देख सकते हो, क्योंकि इसमें आप देखोगे तो काफ़ी सिमिलरिटीज़ है। काफ़ी जो एपीआईज है आप देखोगे तो आरती ड्रग्स भी मैन्युफैक्चर करता है या इसके अलावा न्यूलैंड लैब भी मैन्युफैक्चर करता है। तो आपको और कुछ डिटेल जो है वो आरती ड्रग्स के वीडियो में मिल सकता है। तो यदि आप मेरे चैनल पे नए हो और आपने चैनल को SCRIBE नहीं किया होगा तो जरूर पहले चैनल को SCRIBE कर लीजिए। ये चैनल पे मैंने काफ़ी अलग अलग जो सेक्टर्स है उनके बारे में आपको बताया है, फंडामेंटल एनालिसिस किया है कंप्लीट, और इसके अलावा जो क्वार्टरली रिजल्ट्स होते हैं इसके बारे में बताया है। मेरे पोर्टफोलियो के कुछ स्टॉक्स है वो भी मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। तो ये जो सारे डिटेल्स है आपको ये चैनल में मिल जाएंगे। मैं ट्विटर और Instagram पर भी एक्टिव हूँ, तो आप मुझे वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हो। तो अभी हम डिटेल देख लेते हैं कि न्यूलैंड लैब का जो business segment है वो उन्होंने कैसे डेवलप किया, उसके अलावा उनके क्या क्या अलग अलग business segments है, उनका प्रॉफिटेबिलिटी कैसा है, उनका valuations कैसा है, ये सब के बारे में अभी हम देखते हैं। हम पहले न्यूलैंड लैब की जो जर्नी है उससे शुरू करेंगे। तो न्यूलैंड लैब ये जो कंपनी है वो 1984 में शुरू हुई थी। 1986 ने उन्होंने उनकी जो एपीआई का फर्स्ट सेल है उन्होंने कंप्लीट किया। बाद में 94 में उन्होंने स्टॉक मार्केट में लिस्टिंग की, यानी बीएसई है जो स्टॉक एक्सचेंज है उस पर उन्होंने लिस्टिंग किया। बाद में 1997 में यूएसएफडीए ने उनके जो प्लांट्स थे उसका फर्स्ट टाइम ऑडिट किया और बाद में ये जो लगातार ऑडिट्स है वो चलते रहे। फिलहाल में भी उनका 2020 में एक ऑडिट हुआ था। 2004 में उन्होंने जो यूएस के ऑपरेशन से उनकी शुरुआत की और फिलहाल में टोटल न्यूलैंड लैब के जो रेवेन्यूज़ है उसमें से जो 31% के रेवेन्यूज़ है वो यूएस से आ रहे हैं। 2007 में उन्होंने जापान में एक जो सब्सिडरी है उसका भी लॉन्च किया। 2013 ये जो ईयर है वो न्यूलैंड लैब के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट ईयर है, क्योंकि ये ईयर से आप देखोगे तो उन्होंने जो नीश एपीआईज है यानी जो स्पेशलिटी टाइप के एपीआईज है उन पे फोकस करना शुरू किया और उन्होंने जो एपीआईज है उनको मैन्युफैक्चरिंग किया। और इसके अलावा जो कस्टम मैन्युफैक्चरिंग सॉल्यूशंस है यानी जो CMS business है ये उनके टोटल business का एक पार्ट है जो फिलहाल में काफ़ी तेज़ी से ग्रो हो रहा है, तो उसकी भी उन्होंने शुरुआत की। इसके बारे में इसके जो सारे डिटेल्स हैं हम आगे जाके और डिटेल में देखेंगे। उसके बाद 2018 में आप देखोगे तो उन्होंने एक एक्विजिशन किया था, एक फार्मास्यूटिकल जो कंपनी है उसको एक्वायर किया जिसका नाम था आर्क फार्मा करके, और उसमें आप देखोगे तो उन्होंने उसका नाम चेंज करके बाद में यूनिट 3 कर दिया। न्यूलैंड लैब के पास ऑलरेडी दो मैन्युफैक्चरिंग के प्लांट्स थे एपीआई के लिए, और बाद में ये एक्विजिशन के बाद में उन्होंने थर्ड जो मैन्युफैक्चरिंग का प्लांट है उसको ऐड किया।
2020 में ये जो कंपनी है उसके टोटल 100 मिलियन के जो रेवेन्यूज़ है उन्होंने उसको क्रॉस किया। और इसके अलावा जो CMS business है यानी कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग सॉल्यूशन का जो बिजनेस है उसमें करंटली उनके 75 से ज़्यादा जो प्रोजेक्ट्स है वो ऑपरेशनल है। और इसके अलावा यही ईयर में यानी 2020 में यूएसएफडीए का जो ऑडिट था, यूनिट टू का ऑडिट उन्होंने सक्सेसफुली कंप्लीट किया और ये जो था वो फिफ्टींथ ऑडिट था कंपनी के लिए। अभी हम न्यूलैंड लैब के अलग अलग जो बिजनेस segments है जिससे उनके रेवेन्यूज आते हैं उसके डिटेल देखते हैं। तो फर्स्ट उनका जो बिजनेस सेगमेंट है वो CMS का है यानी कस्टम मैन्युफैक्चरिंग सॉल्यूशंस। तो ये सेगमेंट में आप देखो तो जो एक्चुअल ड्रग मैन्युफैक्चरर होता है यानी जो फॉर्मुलेशंस को मैन्युफैक्चर करता है उसमें अलग अलग स्टेजेस में होता है, यानी फेज़ वन होता है, फेज़ टू होता है, फेज़ थ्री होता है, क्लिनिकल ट्रायल्स, इसके बाद में आप देखो तो कमर्शियलाइजेशन होता है। तो ये जो सारे अलग अलग फेजेस होते हैं ड्रग डेवलपमेंट के लिए, उसमें आप देखोगे तो ड्रग डेवलपमेंट करने के लिए इंपॉर्टेंट जो मटेरियल होता है उसको एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट यानी API कहा जाता है। और API को मैन्युफैक्चर करने के लिए कुछ रॉ मटेरियल्स लगते हैं जिसको इंटरमीडिएट्स भी कहा जाता है। तो ये जो APIs है या ये जो इंटरमीडिएट्स है जो ड्रग डेवलपमेंट के लिए लगते हैं, जो फिलहाल में अलग अलग स्टेजेस में है, टोटल काउंट आप देखोगे तो 75 से ज़्यादा उनके जो प्रोजेक्ट्स है वो फिलहाल में चल रहे हैं। कुछ फेज़ वन में है, कुछ फेज़ टू में है, कुछ फेज़ थ्री में है और कुछ ऐसे भी उनके जो प्रोजेक्ट्स है वो ऑलरेडी कमर्शियली उन्होंने लॉन्च कर दिए हैं और इससे उनको एक सस्टेन रेवेन्यू आ रहा है। CMS ये जो बिजनेस है वो फिलहाल में काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज हुआ है। 2019 से 2020 ये ईयर में आप देखोगे तो ये जो बिजनेस है वो 100% से ग्रो हुआ है, यानी काफ़ी तेज़ी से ये जो बिजनेस है वो ग्रो हुआ है। इसके बारे में और जो डिटेल्स है हम आगे जाके देखेंगे। न्यूलैंड लैब का जो सेकंड बिजनेस सेगमेंट है उसमें आप देखोगे तो Prime APIs वो मैन्युफैक्चर करते हैं, यानी ये बिजनेस सेगमेंट में ऐसे एपीआईज आते हैं जो ऑलरेडी मैच्योर हो चुके हैं, यानी उसकी जो ग्रोथ रेट है वो काफ़ी कम है, वो एक कमोडिटी टाइप के एपीआईज है, या इसके अलावा ये एपीआईज में जो कंपटीशन है वो काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन है कंपेयर टू जो बाकी एपीआईज है यानी स्पेशलिटी टाइप के एपीआई। और ये जो Prime APIs है उसमें आप देखोगे तो जो मार्जिन होते हैं वो काफ़ी कम होते हैं compare to speciality APIs. Neuland lab का जो थर्ड बिजनेस सेगमेंट है वो स्पेशलिटी टाइप के एपीआईज है, यानी यहाँ पर वो कुछ कॉम्प्लेक्स तरीके के जो एपीआईज है उनको मैन्युफैक्चर करते हैं जिसको नीश एपीआईज भी कहा जाता है। तो ये जो बिजनेस सेगमेंट है इसमें जनरली कॉम्पिटिशन कम होता है कंपेयर टू जो Prime business segment है, क्योंकि Prime ये जो एपीआईज है वो जनरली एक कॉमन एपीआईज होते हैं जिसमें ज़्यादा कंपटीशन है। इसके अलावा ये जो स्पेशलिटी टाइप की एपीआईज है उसमें आप देखो तो जनरली जो मार्जिन्स होते हैं वो थोड़े बेटर होते हैं कंपेयर टू Prime APIs. ये जो Speciality APIs है, इसके अलावा जो Prime APIs है इसमें एग्जैक्टली कौन कौन से जो एपीआईज है जो न्यूलैंड लैब मैन्युफैक्चर करता है इसके जो डिटेल्स है हम आगे जाके देखेंगे। और Speciality APIs और Prime APIs ये जेनेरिक ड्रग सब्सटेंस ये जो बिजनेस सेगमेंट है उसके अंडर आता है, यानी यहाँ पर आप ब्रॉडली देखोगे तो न्यूलैंड लैब के दो बिजनेस segments है, एक business segment हो गया CMS यानी कस्टम मैन्युफैक्चरिंग सॉल्यूशंस, और दूसरा business segment हो गया जीडीएस यानी जेनेरिक ड्रग सब्सटेंस, और जीडीएस के अंदर दो आते हैं, स्पेशलिटी टाइप के एपीआईज और प्राइम टाइप के एपीआईज। अभी हम जेनेरिक फार्मास्यूटिकल्स का वैल्यू चेन देखते हैं तो जो फर्स्ट स्टेप होता है वो आर एन डी का होता है, यानी रिसर्च एंड डेवलपमेंट का होता है, जहां पर यह डिसाइड किया जाता है कि कौन सा जो ड्रग है उसको मैन्युफैक्चर करना है, उसके एप्लीकेशंस क्या है, इसके लिए कौन से एपीआईज लगेंगे, एपीआईज के लिए आर एन डी किया जाता है। तो मैन्युफैक्चरिंग में जो फर्स्ट स्टेप होता है उसमें आप देखोगे तो जनरली रॉ मटेरियल्स जो होते हैं यानी जो इंटरमीडिएट्स होते हैं उनका मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है, और यही जो इंटरमीडिएट्स है उससे बाद में आगे जाके जो एपीआईज है उसका मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है। एपीआई यानी एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट, इसका जो यूज़ है वो एक्चुअल में जो ड्रग है वो मैन्युफैक्चर करने के लिए यूज़ होता है, जिसको फॉर्मुलेशन भी कहा जाता है। और बाद में एक बार जो ड्रग है उसका मैन्युफैक्चर कंप्लीट होने के बाद उसको मार्केटिंग और डिस्ट्रीब्यूशन किया जाता है, होलसेलर को उसको सेल किया जाता है या जो हॉस्पिटल्स होते हैं उसमें उसको सेल होता है। आगे जाके ये जो ड्रग है वो होलसेलर से रिटेलर या जो फार्मेसी है उनको सेल किया जाता है, और बाद में ये जो रिटेलर्स है या जो फार्मेसीज है वो एक्चुअल में कंज्यूमर को ये जो ड्रग है उसका सेल करते हैं। अभी हम ड्रग डिस्कवरी और डेवलपमेंट के ब्लॉकचेन के डिटेल देखते हैं। तो एक्चुअल में ये काफ़ी वास्ट टॉपिक है, यहाँ पे मैं आपको शॉर्टली एक्सप्लेन करूँगा। यदि आपको ये टॉपिक के बारे में और जानकारी चाहिए होगी तो आप मुझे नीचे कमेंट में लिख के बता सकते हो। तो जो फर्स्ट स्टेप होता है वो जनरली आर एन डी का होता है, ड्रग का जो आर एन डी है वो किया जाता है। इसमें अलग-अलग segments आ जाते हैं, जैसे टारगेट आइडेंटिफिकेशन और वैलिडेशन, हिट जनरेशन या लीड जनरेशन एंड ऑप्टिमाइजेशन। तो यहाँ पे टोटल आप देखोगे तो three to five year, six year का समय लगता है। और आर एन डी के बाद ये जो ड्रग डेवलप हुआ है उसको पहले एनिमल पे टेस्ट किया जाता है, जिसको प्री क्लिनिकल एनिमल स्टडीज़ कहा जाता है, जिसको लगभग वन ईयर का समय लगता है। और बाद में एक्चुअल में ह्यूमंस पे टेस्टिंग शुरू होता है। और जब भी ह्यूमंस पे टेस्टिंग शुरू होता है उसमें भी तीन अलग-अलग फेजेस होते हैं। फर्स्ट फेज में आप देखोगे तो जनरली उसको सेफ्टी का फेज कहा जाता है, जिसमें ट्वेंटी टू हंड्रेड लोगों पे ये जो ड्रग है उसका यूज़ किया जाता है, जिसको लगभग वन टू टू इयर्स का समय लगता है कंप्लीट टेस्टिंग के लिए। सेकेंड जो फेज होता है उसमें ये जो ड्रग है लगभग वो हंड्रेड टू थ्री हंड्रेड लोगों पे ये जो ड्रग है उसको टेस्ट किया जाता है। और उसके बाद में थर्ड फेज में आप देखोगे तो ये जो ड्रग है वो थाउजेंड टू थ्री थाउजेंड लोगों पे इसका टेस्टिंग होता है। और ये फेजेस में यदि पेशेंट को कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है या कोई एडवर्स इफेक्ट नहीं है और एक्चुअल में जो पेशेंट है वो क्योर हो रहा है, तो आगे जाके ये जो ड्रग है वो एफ डी ए के रिव्यू और अप्रूवल के लिए भेजा जाता है, जिसमें लगभग वन टू टू इयर्स का समय लगता है। तो टोटल ये कंप्लीट आप प्रोसेस देखोगे ड्रग डिस्कवरी और डेवलपमेंट का, वो लगभग फिफ्टीन ईयर का प्रोसेस है। अभी हम न्यूलैंड लैब का जो फर्स्ट business segment है यानी जेनेरिक ड्रग सब्सटेंस यानी जीडीएस, ये जो business segment है इसके डिटेल्स देखते हैं। इसमें जैसे कि मैंने आपको पहले बताया दो सब सेगमेंट आ जाते हैं, एक हो जाता है प्राइमरी एपीआईज और दूसरा हो जाता है Speciality APIs. तो प्राइमरी एपीआईज में आप देखोगे तो न्यूलैंड लैब के पास तीन यूएस एफडीए अप्रूव्ड प्लांट्स है और इसके अलावा ईयू जीएमपी अप्रूव्ड भी है, यानी यूरोपियन ये स्टैंडर्ड है।
जिसमें टोटल ये जो तीन प्लांट्स है उनकी कलेक्टिव कैपेसिटी आप देखोगे तो 731 किलोलीटर की कैपेसिटी उनके पास अवेलेबल है। तो ये जो Prime API का segment है उसमें आप देखोगे तो न्यूलैंड लैब ये जो एपीआईज है उनको इंडिपेंडेंटली मैन्युफैक्चर करता है, यानी खुद उनको मैन्युफैक्चर करता है, या कुछ ऐसे भी प्रोजेक्ट्स होते हैं जिसमें उनका पार्टनरशिप होता है बाकी और कोई मैन्युफैक्चरर्स के साथ। इसमें न्यूलैंड लैब का फोकस यही है कि उनके जो कस्टमर्स है उनको न्यूलैंड लैब एक क्वालिटी प्रोडक्ट प्रोवाइड कर सके और जो टोटल सप्लाई वो प्रोवाइड कर रहे हैं वो एक अनइंटरप्टेड सप्लाई हो। इसके बाद में जेनेरिक ड्रग सब्सटेंस में जो सेकेंड टाइप है यानी Speciality APIs का टाइप है, इसमें आप देखोगे तो जनरली न्यूलैंड लैब ऐसे जो एपीआईज है उनको मैन्युफैक्चर करता है जो काफ़ी कॉम्प्लेक्स तरीके के एपीआईज है, जिसमें काफ़ी आर एन डी लगता है, जिसको नीश एपीआईज भी कहा जाता है। और ये टाइप के जो एपीआईज है उसमें जनरली जो मार्जिन है वो काफ़ी बेटर है। और यहाँ पर न्यूलैंड लैब का काफ़ी फोकस जो है वो रिसर्च और डेवलपमेंट में होता है, क्योंकि रिसर्च और डेवलपमेंट करने के बाद ही ये जो कॉम्प्लेक्स एपीआईज है उनको वो मैन्युफैक्चर कर सकते हैं। और Speciality APIs ये जो segment है उसमें वो पर्टिकुलर एपीआई के लिए जनरली काफ़ी कम कंपटीशन है। तो यदि सपोज न्यूलैंड लैब ऐसे जो एपीआईज है उनको मैन्युफैक्चर कर पाता है और आगे जाके उनका जो सप्लाई है वो कंटिन्यूसली उनके कस्टमर्स को प्रोवाइड कर पाता है, तो ये business segment में काफ़ी अच्छा ग्रोथ भी हो सकता है। और फिलहाल में न्यूलैंड लैब का फोकस Speciality APIs में है, जिसके जो डिटेल्स हम आगे जाके देखेंगे, यानी टोटल उनके business में Speciality APIs कितना कंट्रीब्यूट करते हैं, Prime APIs कितना करते हैं, इसके अलावा CMS का जो business है वो फिलहाल में क्या कंट्रीब्यूशन कर रहा है उनके कंप्लीट रेवेन्यूज में। अभी हम डिटेल देखते हैं कि स्पेशलिटी टाइप के एपीआईज कौन से हैं और Prime APIs कौन से हैं। तो यहाँ पे आप टेबल में देख सकते हो, मैंने ग्रीन कलर में स्पेशलिटी के जो एपीआईज है उनको हाईलाइट किया है, जिसमें आप देखोगे तो डीफेरासिरॉक्स, इसके अलावा डोरज़ोलामाइड हाइड्रोक्लोराइड, एंटाकैपोन, एंजेटाइमाइब, सैलामेटेरॉल, जाइनाफोएट और इसके अलावा सुगामैडेक्स, ऐसे अलग अलग एपीआईज ये जो है वो Speciality APIs है। और ये जो सारे एपीआईज है उनका एप्लीकेशन क्या है या कौन से थेरेपेटिकल segment में वो आते हैं, इसके डिटेल आप राइट साइड में देख सकते हो। इसके अलावा जो Prime APIs है या जो बेसिक एपीआईज है जिसको मैंने रेड कलर में यहाँ पर इंडिकेट किया है, तो उसमें आप देखोगे तो सिप्रोफ्लॉक्सासिन आता है, इसके अलावा डोनेपेंजिन, लीवोफ्लॉक्सासिन, लेविटिरामेसेटम, मिर्टाज़ापाइन या इसके अलावा सैटलॉल हाइड्रोक्लोराइड, ऐसे जो Prime APIs है वो न्यूलैंड लैब यहाँ पर मैन्युफैक्चर करता है। तो ये जो Prime APIs है इसमें आप देखोगे यानी फ्लोरोक्विनोलोन्स में आप देखोगे तो सिप्रोफ्लॉक्सासिन या लीवोफ्लॉक्सासिन आते हैं, तो उसमें जो ग्रोथ रेट है वो काफी आप देखो तो डिग्रो हो रहे हैं ऐसे प्रोडक्ट्स ग्लोबल लेवल पे। तो यहाँ पर जनरली Prime APIs में कुछ इश्यूज आ सकते हैं टोटल ग्रोथ रेट में, पर जो स्पेशलिटी टाइप के एपीआईज है उसमें आप recently ग्रोथ देखोगे न्यूलैंड लैब का तो काफी वो बेटर है कंपेयर टू Prime APIs. अभी हम न्यूलैंड लैब का थर्ड business segment देखते हैं जो CMS का है, यानी कस्टम मैन्युफैक्चरिंग सॉल्यूशन। तो यहाँ पे न्यूलैंड लैब कस्टमर्स के स्पेसिफिकेशंस के अकॉर्डिंगली जो एपीआईज है वो मैन्युफैक्चर करते हैं। इसके अलावा जो इंटरमीडिएट्स है उनको भी मैन्युफैक्चर करके वो कस्टमर्स को प्रोवाइड करते हैं। और ये जो कस्टम मैन्युफैक्चरिंग सॉल्यूशन यानी CMS का business segment है, इसमें कंपनी ज़्यादा डिस्क्लोजर्स नहीं देती, यानी एक्चुअल जो ऑपरेशंस है, यानी उनके जो क्लाइंट्स है या कौन से वो पर्टिकुलरली एपीआई मैन्युफैक्चर करते हैं उनके लिए, इसके सारे डिटेल्स कंपनी प्रोवाइड नहीं करती क्योंकि ये कॉन्फिडेंशियल होता है। क्योंकि ये सेगमेंट में जनरली ऐसे ड्रग्स आ जाते हैं कि जिनका जो डिस्कवरी है वो फिलहाल में शुरू है, अलग अलग फेजेस में वो फिलहाल में वो ड्रग्स है, phase one, phase two, phase three में है या इसके अलावा क्लिनिकल ट्रायल में है। तो जनरली कंपनी इसके बारे में डिस्क्लोजर्स नहीं देती क्योंकि वो एक कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन है। यदि उनके कॉम्पिटिटर्स को समझ जाता है कि न्यूलैंड लैब कौन से जो कस्टमर्स है उनके साथ टाई अप किया है उन्होंने, या इसके अलावा फिलहाल में वो कौन से ड्रग्स में काम कर रहे हैं, ये यदि उनके कॉम्पिटिटर्स को समझ जाता है तो यहाँ पर उनके बिजनेस में कुछ प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। इसीलिए ये जो इन्फॉर्मेशन है वो काफ़ी कॉन्फिडेंशियल रखा जाता है। कॉन कॉल्स में भी आप देखोगे तो यहाँ पर मैनेजमेंट ने कोई भी डिटेल्स नहीं दिया है उनके CMS business के लिए। तो यदि हमें CMS business के डिटेल देखना है या वो कैसे ग्रो हो रहा है या इसके अलावा करंटली उनके टोटल कितने प्रोजेक्ट्स है जिस पे वो काम कर रहे हैं, कौन कौन से फेजेस में है, तो यहाँ पर आपको वो सारी जो डिटेल्स है वो financials में मिलेंगे। इसके अलावा कंपनी हर एक क्वार्टर में उनके जो सारे प्रोजेक्ट्स है वो फिलहाल में कौन से फेज में है, फेज वन, फेज टू, फेज, इसके वो डिटेल्स पोस्ट करते हैं। तो ये जो सारे डिटेल्स है इसके बारे में हम आगे जाके देखेंगे ताकि आपको CMS ये जो बिजनेस है इसके बारे में और जानकारी मिल जाएगी। यहाँ पे आप न्यूलैंड लैब के ज्योग्राफिकल सेल्स देख सकते हो। तो मेजरली उनके जो सेल्स है वो आउट ऑफ इंडिया में है। इंडिया में सिर्फ वन परसेंट का वो सेल करते हैं कंपेयर टू उनके टोटल सेल्स। मेजर उनके जो सेल्स है वो यूरोप में है जो 48% के है, नॉर्थ अमेरिका में 31% के, लैटिन अमेरिका में 3% के, इसके अलावा जापान में 5% के आ जाते हैं। और बाकी जो सेल्स है उसके डिटेल्स आप यहाँ पे देख सकते हो। तो मेजरली ये जो प्लेयर है वो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड प्लेयर है, जिसमें उनके जो सारे बिजनेस सेगमेंट आते हैं, जैसे कि फर्स्ट बिजनेस सेगमेंट हो गया उनका GDS का बिजनेस सेगमेंट, जिसमें उनके Speciality APIs और Prime APIs आते हैं। और जो उनका सेकंड बिजनेस सेगमेंट है CMS का बिजनेस सेगमेंट यानी कस्टम मैन्युफैक्चरिंग सॉल्यूशंस, तो इसमें उनके जो कस्टमर्स है वो नॉर्थ अमेरिका, यूरोप और जो जापान में स्मॉल और मिड साइज की बायोटेक फर्म्स है उनके लिए जो APIs लगते हैं वो न्यूलैंड लैब यहाँ पे मैन्युफैक्चर करता है। यहाँ पे आप न्यूलैंड लैब के सारे प्लांट्स के डिटेल्स देख सकते हो। तो टोटल न्यूलैंड लैब के तीन प्लांट है जिसको वो यूनिट वन, यूनिट टू और यूनिट थ्री कहते हैं, जिसमें से जो यूनिट थ्री है उसका उन्होंने एक्विजिशन किया था 2017-2018 में। आर्क फार्मा करके एक फार्मास्यूटिकल कंपनी थी, उससे उन्होंने एक्वायर किया था। इसके अलावा यूनिट वन जो है वो आप देखो 1986 में उन्होंने शुरू किया था, यूनिट टू आप देखोगे 1994 में शुरू किया था। और ये जो यूनिट्स है उसमें जो की प्रोडक्ट्स है यानी जो API manufacture करते हैं इसके डिटेल्स आप यहाँ पे देख सकते हो। तो यहाँ पर जो APIs है वो प्राइमरी सेगमेंट के भी है और इसके अलावा जो स्पेशलिटी है, जो नीश टाइप के APIs है वो भी यहाँ पर आप देख सकते हो। पर जो यूनिट थ्री है उसमें आप देखोगे तो जनरली वो इंटरमीडिएट मैन्युफैक्चर करते हैं, यानी API बनाने के लिए जो रॉ मटेरियल लगते हैं उनका प्रोडक्शन जो है वो यूनिट थ्री में किया जाता है। और न्यूलैंड लैब के जो सारे तीनों यूनिट्स है वो US FDA approved units है। अभी हम न्यूलैंड लैब के जो अलग अलग बिजनेस segments है यानी GDS में Prime APIs और Speciality APIs, इसके ईयर ऑन ईयर सेल्स कैसे हुए इसके डिटेल देखते हैं। इसके अलावा जो CMS का बिजनेस है इसके भी डिटेल देखेंगे और बाद में पूरे कंप्लीट बिजनेस के भी डिटेल देखेंगे। ईयर ऑन ईयर यहाँ पे कैसे ग्रोथ आई है, उनके प्रॉफिट्स कैसे इंक्रीज हुए हैं, रेवेन्यू कैसे इंक्रीज हुआ है, मार्जिन्स में क्या चेंजेस आए या नहीं, और फिलहाल में उनके जो रिजल्ट्स आए थे यानी क्वार्टर वन 2021 का उनका रिजल्ट क्या आया था, यहाँ पे करंटली कोरोना वायरस के बाद में क्या इम्पैक्ट आया है, जो करंटली एपीआई इंडस्ट्री में चाइना से इंडिया में शिफ्ट हो रहा है, इसके भी डिटेल देखेंगे। तो पहले हम Prime API से शुरू करेंगे। तो Prime API में आप देखोगे तो 2017 से 2020 में यहाँ पर ग्रोथ हुआ है, पर जनरली जो ग्रोथ का परसेंटेज है सीएजीआर आप देखोगे तो काफ़ी कम है, सिर्फ 9% से यहाँ पर ग्रोथ हुआ है। और यदि आप क्वार्टरली बेसिस पे देखोगे यानी क्वार्टर वन 2021 को क्वार्टर वन 2020 से कंपेयर करोगे तो यहाँ पे जो रेवेन्यूज है उसमें 8% का डिक्लाइन हुआ है। और करंटली कंपनी को यह लग रहा है कि इसमें से ऐसे कुछ प्रोडक्ट्स जो है जैसे कि सिप्रोफ्लॉक्सेसिन या लिवोफ्लॉक्सेसिन, उसमें मैच्योरिटी आ गई है, यानी ज़्यादा ग्रोथ ये जो प्रोडक्ट्स है उसमें नहीं आ रही है ग्लोबल लेवल पे। और ये जो Prime API है इसमें आप देखो तो जनरली काफ़ी ज़्यादा कॉम्पिटिशन होता है और इसीलिए उनके जो मार्जिन है ये business segment में वो काफ़ी कम है, लगभग 10 टू 11 12% के मार्जिन आते हैं। इसके कंपैरिजन में जो Speciality APIs है या जो कॉम्प्लेक्स APIs है उसमें कंपटीशन भी कम है और इसीलिए ये सेगमेंट में जो मार्जिन है वो भी काफ़ी बेटर है। तो अभी हम Speciality API जो सेगमेंट है उसके डिटेल देखते हैं। तो Speciality API ये जो सेगमेंट है उसके जो रेवेन्यूज 2017 ईयर में थे वो लगभग 154 करोड़ के थे और 2018 ये ईयर में काफ़ी आप देखो तो बड़ा यहाँ पर डिग्रोथ हुआ था। 154 करोड़ से यहाँ पे डिग्रो होके वो 106 करोड़ का हो गया था। तो ये जो डीग्रोथ है उसका बेसिकली रीजन क्या है, तो 2018 में आप देखोगे कंप्लीट ईयर में तो क्या हो गया था कि न्यूलैंड लैब के पास जो कैपेसिटी है एपीआई का, उसमें से ऐसे जो कुछ प्रोडक्ट्स है उसकी बहुत ज़्यादा डिमांड हो गई थी और ऐसे जो जनरली प्रोडक्ट्स थे वो प्राइम सेगमेंट के थे और ऐसे कुछ प्रोडक्ट्स थे उनकी जो डिमांड है वो काफ़ी कम हो गई। स्पेसिफिकली जो स्पेशलिटी टाइप के एपीआईज है या जो नीश एपीआईज है इसकी डिमांड काफ़ी कम हुई थी और इसमें आप देखोगे तो जो सैलमेट्रॉल ये जो एपीआई है उसकी डिमांड कम हुई थी और इसका टोटल ओवरऑल रेवेन्यू में भी काफ़ी इंपैक्ट आया था। इसके अलावा जो सिप्रोफ्लॉक्सेसिन ये जो प्रोडक्ट है इसके टोटल डिमांड में भी काफ़ी अफेक्ट हुआ था और इसीलिए टोटल जो उनका बिजनेस का रेवेन्यू है स्पेसिफिकली Speciality API का उसमें डीग्रोथ हुआ था। सिमिलरली हम आगे जाके CMS business में भी देखेंगे 2018 ये जो ईयर था उसमें काफ़ी सिग्निफिकेंट इंपैक्ट ओवरऑल कंपनी में भी आया था और इसके वजह से उनके टोटल बैलेंस शीट में क्या इंपैक्ट आया इसके जो डिटेल्स हैं हम आगे जाके देखेंगे। तो टोटल आप 2017 टू 2020 देखोगे यानी 4 ईयर में देखोगे तो Speciality API का जो सेगमेंट है उसमें सिर्फ 2.89% की ग्रोथ हुई है सीएजीआर लेवल पे। पर यदि आप सिर्फ लास्ट क्वार्टर के कंपैरिजन में देखोगे यानी क्वार्टर वन 2020 और क्वार्टर वन 2021 को कंपेयर करोगे तो यहाँ पर जो ग्रोथ है वो लगभग 17.4% की हुई है। और कंपनी फिलहाल में ये जो Speciality API है उस पर ज़्यादा फोकस कर रहा है क्योंकि यहाँ पे उनको एक्सपेक्टेड है कि जो ग्रोथ है वो थोड़ी बेटर हो सकती है इसके अलावा जो मार्जिन है वो भी काफ़ी बेटर है कंपेयर टू जो Prime APIs है। और ये जो 2018 ईयर में इशू शुरू हुआ था वो क्वार्टर वन से शुरू हुआ था और बाद में क्वार्टर टू, क्वार्टर थ्री और क्वार्टर फोर में भी जो इम्पैक्ट था Speciality APIs में आप देखोगे तो वो कंटिन्यूसली रहा था। और ये जो इशू है वो मैनेजमेंट की तरफ से भी था, क्योंकि कंपनी के पास इनफ कैपेसिटी अवेलेबल नहीं था वो समय में, जो प्रोडक्ट्स की वो समय में काफ़ी ज़्यादा डिमांड थी। और बाद में मैनेजमेंट ने उनके स्ट्रेटजी में कुछ चेंजेस किया और जो प्रोडक्ट्स की डिमांड है उनकी कैपेसिटी बढ़ा दी। इसके अलावा वही ईयर में आप देखोगे तो उन्होंने काफ़ी एक बड़ा एक्विजिशन किया था, आर्क फार्मा करके एक कंपनी थी उसका उन्होंने एक्विजिशन किया था, जिसको फिलहाल में यूनिट थ्री करके कहा जाता है। और ये जो यूनिट थ्री है उसमें जनरली जो रॉ मटेरियल लगते हैं या यानी जो इंटरमीडिएट्स लगते हैं एपीआई मैन्युफैक्चर करने के लिए, वो वहाँ पर मैन्युफैक्चर होते हैं। अभी हम न्यूलैंड लैब का थर्ड business segment के financials देखते हैं, जो CMS का business segment है। तो यहाँ पे आप रेवेन्यू की ग्रोथ देखोगे 2017 टू 2020, तो यहाँ पर सीएजीआर लगभग 13% की ग्रोथ हुई है। और क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखोगे यानी क्वार्टर वन 2020 और क्वार्टर वन 2021 को कंपेयर करोगे तो यहाँ पर लगभग 10% की ग्रोथ हुई है। पर 2019 टू 2020 कंप्लीट ईयर में आप देखोगे तो यहाँ पर लगभग 100% से ज़्यादा ग्रोथ हुई है। तो यहाँ पर ये जो ग्रोथ है वो तो हम सिर्फ रेवेन्यू में देख रहे हैं, एक्चुअल में जो इम्पैक्ट आया है वो उनके प्रॉफिटेबिलिटी में आया है। उनके जो मार्जिन है उन्होंने काफ़ी एक्सपांड किए हैं और मार्जिन एक्सपांड होने के बेसिकली दो काफ़ी इंपॉर्टेंट रीज़न है। पहला आप देखोगे तो चाइना ने उनके जो एपीआईज है उनकी जो प्राइजेस है वो बढ़ा दी है, इसीलिए ओवरऑल जो एपीआईज है उनकी प्राइस बढ़ गई है, इसीलिए जो न्यूलैंड लैब है उसके जो मार्जिन है वो काफ़ी बढ़ गए हैं। और जो सेकेंड रीज़न है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे न्यूलैंड लैब ने लास्ट टू टू थ्री इयर्स में जो मेजर्स लिए थे उनके रॉ मटेरियल्स को लेके या उनके जो इंटरमीडिएट्स है इसके रिगार्डिंग, यानी उन्होंने काफ़ी बैकवर्ड इंटीग्रेशन किया। न्यूलैंड लैब ने उनके जो काफ़ी रॉ मटेरियल्स है उसको खुद से ही मैन्युफैक्चर करना शुरू किया है और इसीलिए उनके जो मार्जिन है वो काफ़ी इंक्रीज हो गए हैं। इसके जो डिटेल्स हम आगे जाके देखेंगे तो मे भी आपको रेवेन्यूज़ में यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा चेंजेस नहीं नजर आएंगे, पर उनके प्रॉफिटेबिलिटी में आप देखो तो काफ़ी इंप्रूवमेंट आई है और इसका जो रीज़न है वो मार्जिन इंप्रूवमेंट का है। अभी हम CMS business segment यानी कस्टम मैन्युफैक्चरिंग सॉल्यूशन का जो business segment है इसमें कमर्शियल लेवल और डेवलपमेंट लेवल के जो प्रोजेक्ट्स है उसका टोटल कितना कॉन्ट्रीब्यूशन है इन करोड़ वो आप देख सकते हो। तो ये जो टोटल कॉन्ट्रीब्यूशन है CMS level के business segment से वो कंटिन्यूसली इंप्रूव हो रहा है और मुझे लगता है कि ये जो CMS business segment है वो आगे जाके भी काफ़ी तेज़ी से ग्रो हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर जो ग्रोथ है वो दो तीन फैक्टर्स पे डिपेंड करती है। फर्स्ट हो गया वो करंटली कौन से ऐसे जो मॉलिक्यूल्स है उस पर ऊपर काम कर रहे हैं। सेकंड हो गया कि ये जो मॉलिक्यूल्स है वो कौन से स्टेज में है, यानी जैसे जैसे आगे स्टेजेस बढ़ते जाते हैं, स्टेज वन से स्टेज टू या स्टेज टू से स्टेज थ्री या कमर्शियल लेवल पे जब ये जो मॉलिक्यूल्स है वो चला जाता है तो उतना ही उनके जो रेवेन्यूज है वो कंटिन्यूसली इंप्रूव हो जाते हैं।
इसके अलावा और एक फैक्टर पे भी डिपेंड करता है कि इनिशियली ये जो प्रोजेक्ट्स है वो कौन से लेवल से वो शुरू करते हैं, क्योंकि न्यूलैंड लैब के ऐसे कुछ प्रोजेक्ट्स है वो फेज वन से शुरू होते हैं, पर वो ऐसे भी कुछ प्रोजेक्ट्स लेते हैं कि जो डायरेक्टली फेज थ्री से शुरू होते हैं या कमर्शियल लेवल पे भी वो कुछ प्रोजेक्ट्स लेते हैं। यानी उनके जो कस्टमर्स है उन्होंने सपोज कोई मॉलिक्यूल ऑलरेडी कमर्शियलाइज कर दिया है और ये समय में उनको यदि और एक जो मैन्युफैक्चरर है एपीआई या इंटरमीडिएट्स का उसकी जरूरत है, तो ऐसा ही जो कॉन्ट्रैक्ट है वो न्यूलैंड लैब को ऑफर कर सकते हैं। और ये जो कॉन्ट्रैक्ट है उसमें आप देखो तो जनरली जो रेवेन्यूज है वो काफ़ी बेटर होते हैं, क्योंकि ऐसे केसेस में जो ड्रग है वो ऑलरेडी कंप्लीटली डिस्कवर हो चुका है, कमर्शियलाइज भी हो चुका है, तो यहाँ पर जो रेवेन्यूज है वो काफ़ी स्टेबल हो सकते हैं और इसमें काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रोथ भी हो सकती है। बहुत सारे केसेस में क्या होता है कि जब भी मॉलिक्यूल प्री क्लिनिकल या फेज वन या फेज टू ये फेजेस में होता है तभी वो आगे जाके स्टॉप हो जाता है और वो मॉलिक्यूल का कंप्लीट डेवलपमेंट हो नहीं पाता है, वो फेज थ्री या कमर्शियलाइजेशन में नहीं जाता है और ऐसे समय में इसका इंपैक्ट न्यूलैंड लैब पे भी आ सकता है। पर फिलहाल में आप देखोगे तो जो कमर्शियल प्रोजेक्ट्स है उनका रेवेन्यू का कॉन्ट्रीब्यूशन काफ़ी बेटर है, यानी 2020 में आप देखोगे तो लगभग 114 करोड़ जो है वो कमर्शियल जो प्रोजेक्ट्स है उससे आए थे और जो डेवलपमेंट में प्रोजेक्ट्स है उसमें लगभग 75 करोड़ का उनका रेवेन्यू आया था। अभी हम न्यूलैंड लैब का जो सीएमएस का business segment है इसमें अलग-अलग उनके जो प्रोजेक्ट के फेजेस है, यानी pre clinical, phase one, phase two, phase three, development और कमर्शियल, इसके सारे डिटेल्स देख सकते हो कि कौन से जो प्रोजेक्ट्स है वो फिलहाल में कौन से फेज में है। तो आप कंप्लीट देखोगे तो उनके टोटल एपीआई में 40 प्रोजेक्ट्स है, इंटरमीडिएट में 36 प्रोजेक्ट्स है, यानी 76 टोटल उनके करंट प्रोजेक्ट्स है, जिसमें से 6 जो प्रोजेक्ट्स है वो कमर्शियल है एपीआई में और 9 ऐसे कमर्शियल जो प्रोजेक्ट्स है वो इंटरमीडिएट सेगमेंट में है। तो यहाँ पर आप देखो तो जैसे जैसे कमर्शियल जो प्रोजेक्ट्स है वो बढ़ते जाएंगे तो टोटल सीएमएस business के जो रेवेन्यूज है वो काफ़ी बढ़ सकते हैं आगे जाके, क्योंकि न्यूलैंड लैब को जो मेजर रेवेन्यूज है वो मॉलिक्यूल कमर्शियल होने के बाद ही आते हैं। अभी हम न्यूलैंड लैब का जो कंप्लीट business है उसके डिटेल देखेंगे। यहाँ पर आप revenue, EBITDA, net profit, EBITDA और नेट प्रॉफिट के मार्जिन देख सकते हो। तो 2017 टू 2020 में आप रेवेन्यू देखोगे तो कंप्लीट business का लगभग 10.16% से ग्रो हुआ है और ईबीटा आप देखोगे तो लगभग 6% से ग्रो हुआ है। पर एक्चुअल में जो ग्रोथ आप देखोगे तो वो 2021 के क्वार्टर वन में आपको दिखाई देगी और स्पेसिफिकली वो आपको ईबीटा या नेट प्रॉफिट के लेवल पर दिखाई देगी। तो ईबीटा के लेवल पे आप देखोगे लास्ट क्वार्टर के कंपैरिजन में, यानी क्वार्टर वन 2020 के कंपैरिजन में, तो यहाँ पे 78% का ग्रोथ हुआ है। और नेट प्रॉफिट आप देखोगे तो क्वार्टर वन 2020 में 5.6 करोड़ का नेट प्रॉफिट उन्होंने पोस्ट किया था, जो इंक्रीज होकर लगभग 15 करोड़ का उन्होंने पोस्ट किया है क्वार्टर वन 2021 में। यानी यहाँ पर काफ़ी आप देखोगे तो ह्यूज इंक्रीज हुआ है। और इसका रीज़न आप देखोगे तो मार्जिन्स में दिखाई देगा। उनके जो मार्जिन्स है ईबीटा लेवल के वो लास्ट क्वार्टर में 10.52% के थे और फिलहाल में आप देखो तो वो इंक्रीज होके 16.5% के हुए हैं। आगे जाके जो मैनेजमेंट है उनको ये एक्सपेक्टेड है कि ये जो मार्जिन है वो और बढ़ सकते हैं, ईबीटा लेवल के लगभग 20% के हो सकते हैं। तो कंपनी का टारगेट ये है कि मार्जिन को उनको एक्सपांड करके 20% का करना है।
ई बीटा लेवल के, और उनको आर ओ सी भी 20% का करना है। आर ओ सी के डिटेल्स हम आगे जाके देखेंगे। सिमिलरली आप उनके नेट प्रॉफिट के मार्जिन देखोगे तो वो क्वार्टर वन 2020 में 3% का था सिर्फ, और अभी फिलहाल में वो इंक्रीज होकर 7.28% का हुआ है, यानी यहाँ पर डबल से भी ज़्यादा उनका इंप्रूवमेंट हुआ है उनके पैट यानी प्रॉफिट आफ्टर टैक्स के मार्जिन में। तो टोटल एक्चुअल में यहाँ पर जो ग्रोथ हुआ है वो इतना ज़्यादा आपको रेवेन्यूज़ में नहीं दिखाई देगा, रेवेन्यूज़ में बहुत ज़्यादा ग्रोथ नहीं हुआ है। क्वार्टर वन 2021 और क्वार्टर वन 2020 को आप कंपेयर करोगे तो सिर्फ 13.5% का यहाँ पर ग्रोथ हुआ है, पर एक्चुअल में जो ग्रोथ हुआ है वो आपको ई बीटा और प्रॉफिट में दिखाई देगा, क्योंकि यहाँ पर उनके जो मार्जिन है वो काफ़ी इंप्रूव हुआ है। और ये जो मार्जिन है उनका इंप्रूव होने का रीज़न, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि फर्स्ट रीज़न ये है कि चाइना में जो एपीआई की प्राइस है वो बढ़ गई है, और सेकंड रीज़न ये है कि न्यूलैंड लैब ने लास्ट 2 या 3 सालों में जो अलग-अलग मेजर्स लिए थे, जैसे कि उन्होंने अपना जो रॉ मटेरियल है यानी इंटरमीडिएट से उसका मैन्युफैक्चरिंग खुद ने उन्होंने शुरू किया था। तो ये जो सारे मेजर्स है या चाइना में जो अलग-अलग डेवलपमेंट्स हुए हैं, इसका कंबाइंड इंपैक्ट आप यहाँ पे उनके मार्जिन में देख सकते हो। और काफ़ी हेवीली मुझे लगता है कि ये जो मार्जिन है उनके इंक्रीज हुए हैं, और आगे जाके भी ये जो मार्जिन है वो मुझे लगता है कि सस्टेनेबल हो सकते हैं जब तक चाइना से जो सप्लाई है वो बहुत ज़्यादा बढ़ नहीं जाता। अभी हम न्यूलैंड लैब का रेवेन्यू मिक्स देखते हैं ईयर ऑन ईयर। तो करंटली आप 2020 फाइनेंशियल ईयर में देखोगे तो मेजरली उनके जो रेवेन्यूज है लगभग 46% के उनके रेवेन्यूज है वो प्राइम ये जो एपीआई का सेगमेंट है उससे आते हैं। 22% के रेवेन्यू Speciality segment से आते हैं यानी Speciality API से आते हैं, और 25% के रेवेन्यूज उनके CMS जो सेगमेंट से उससे आते हैं। तो करंटली मैनेजमेंट का ये फोकस है कि जो CMS का बिजनेस सेगमेंट है उनको उसको काफ़ी तेज़ी से ग्रो करना है, और यहाँ पे काफ़ी अच्छी तरीके से डिमांड भी है। उनका ये टारगेट है कि आगे जाके नेक्स्ट 2 टू 3 इयर्स में जो फिलहाल में 25% का कंट्रीब्यूशन है रेवेन्यू में CMS segment का, वो उनको बढ़ाना है, लगभग 1/3 करना है टोटल रेवेन्यू का, यानी लगभग 30 टू 35% का उनका टारगेट है CMS segment का। इसके अलावा जो मैनेजमेंट है वो Speciality APIs पे भी फोकस कर रही है, क्योंकि यहाँ पर मार्जिन्स बेटर है, कंपटीशन कम है। तो फाइनली उनका जो प्राइम सेगमेंट हो जाएगा उसका कंट्रीब्यूशन आगे जाके काफ़ी कम हो जाएगा, जैसे हम 2022 टू 2024 देखेंगे, और CMS और जो Speciality segments है उसका जो कंट्रीब्यूशन है काफ़ी बढ़ जाएगा। इसके अलावा न्यूलैंड लैब पेप्टाइड से और कुछ प्रोडक्ट जो है वो मैन्युफैक्चर करते हैं, ये काफ़ी कॉम्प्लेक्स प्रोडक्ट्स है और इसके अलावा उसकी जो डिमांड है वो भी काफ़ी अच्छी है। फिलहाल में उनके टोटल 4 प्रोडक्ट्स है ये सेगमेंट में, और आगे जाके मुझे लगता है कि ये जो सेगमेंट है उससे भी काफ़ी अच्छे रेवेन्यूज आ सकते हैं। अभी हम न्यूलैंड लैब का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड यानी आरओसी देखते हैं, तो 2015, 16, 17 में आप देखो तो उनका जो आरओसी है लगभग 16 टू 18% का था, पर 2017 टू 2018 आप देखोगे तो यहाँ पे शार्प डिक्लाइन हो गया है, 16% से 2018 में आरओसी 4% का डिक्लाइन हुआ है। तो यहाँ पे इसके काफ़ी रीजन है। पहला तो रीज़न ये है उनका कि जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि जो Speciality segment था या इसके अलावा जो CMS का सेगमेंट था इसमें काफ़ी इश्यूज आ गए थे। उनके ऐसे कुछ जो प्रोडक्ट्स थे जिसकी काफ़ी ज़्यादा डिमांड थी, उतना उनके पास कैपेसिटी अवेलेबल नहीं था, और ऐसे जो उनके कुछ प्रोडक्ट्स है उनके पास कैपेसिटी तो अवेलेबल था, पर उसकी जो डिमांड है वो काफ़ी कम हो गई थी, यानी काफ़ी मिसमैच हो गया था 2018 ये ईयर में। और बाद में यहाँ पर मैनेजमेंट ने काफ़ी इंप्रूवमेंट किया और जिसका जो रिजल्ट है हमें 2020 ईयर में दिख सकता है। 2021 में उनके जो प्रॉफिट्स है वो काफ़ी इंक्रीज हो गए थे। क्वार्टर वन 2021 के उनके जो प्रॉफिट्स थे वो आप कंपेयर करोगे तो वो लगभग इक्वल थे लास्ट कंप्लीट ईयर के, यानी फाइनेंशियल ईयर 2020 के प्रॉफिट्स और क्वार्टर वन 2021 के प्रॉफिट्स ये लगभग सेम थे। तो यहाँ पर 2021 ये जो ईयर होगा वह काफ़ी आप देखो तो बेटर हो सकता है कंपेयर टू 2020। और 2018 में फर्स्ट रीज़न तो ये था कि उनके प्रॉफिट्स काफ़ी कम हो गए थे, इसीलिए आरओसी डिक्रीज हुआ था। और इसके अलावा आप देखोगे तो उन्होंने काफ़ी इन्वेस्टमेंट्स भी किए थे, एक एक्वाजिशन किया था उन्होंने आर्क फार्मा करके, और इसीलिए जो आरओसी है वो काफ़ी कम हुआ है, 16% से 4% हो गया था 2018 में। और 2020 में आप देखोगे तो यहाँ पे थोड़ा इंप्रूवमेंट हुआ है, लगभग 8% के आसपास जो आरओसी है वो न्यूलैंड लैब का फिलहाल में है। उसके बाद में अभी हम न्यूलैंड लैब के ऑपरेटिंग कैश फ्लोज, कैपेक्स और फ्री कैश फ्लोज के डिटेल देखते हैं। तो यदि आप operating cash flows minus capex करोगे तो आपको फ्री कैश फ्लोज मिल जाएंगे। 2015 में आप देखोगे तो उनके जो ऑपरेटिंग कैश फ्लोज है वो लगभग 13 करोड़ के थे। कैपेक्स उन्होंने 15 करोड़ का किया था, इसलिए उनके जो फ्री कैश फ्लोज है वो निगेटिव थे। 2016-17 थोड़ा बेटर ईयर था, पर यहाँ पर 2018 में आप देखोगे तो उनका जो कैपेक्स है वो काफ़ी बढ़ गया, लगभग 133 करोड़ का किया। और इसका एक रीज़न ये भी है कि यहाँ पे उन्होंने एक फार्मास्यूटिकल कंपनी उसको एक्विजिशन किया था, जिसका फिलहाल में नाम चेंज करके उन्होंने यूनिट 3 रखा है। और इसीलिए उनके ये ईयर में जो फ्री कैश फ्लोज है वो काफ़ी निगेटिव थे, लगभग माइनस वन ट्वेंटी टू करोड़ के है। 2019 और 2020 में उनके जो फ्री कैश फ्लोज है वो पॉजिटिव हुए हैं। और यहाँ पर एक्चुअल में जो सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट होगा वो 2021 ये ईयर में होगा, क्योंकि क्वार्टर वन 2021 का आप टोटल पैट देखोगे, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, वो काफ़ी अच्छी तरीके से उन्होंने पोस्ट किया है। तो यदि उनके जो ऑपरेटिंग लेवल के कैश फ्लोज है वो काफ़ी इंप्रूव हो जाते हैं और लगभग वो फोर्टी टू फिफ्टी करोड़ या सिक्सटी करोड़ का कैपेक्स करते हैं, तो उनके फ्री कैश फ्लो 2021 ईयर में काफ़ी बढ़ सकते हैं। और इसीलिए आप देखो तो न्यूलैंड लैब का जो स्टॉक है उसको कंप्लीटली री-रेट किया है मार्केट ने। ये स्टॉक लगभग 250, 300, 350 के आसपास ट्रेड करता था मार्च मंथ में। फिलहाल में आप देखो तो जो स्टॉक है लगभग 1200 रुपीज़ के आसपास हुआ है। और पी आप देखोगे यानी प्राइस टू अर्निंग, तो लगभग 55 टू 60 के रेंज में जो स्टॉक है वो फिलहाल में ट्रेड कर रहा है। तो मैं तो फिलहाल में ये जो स्टॉक है उसको अवॉइड करूंगा, क्योंकि फर्स्ट रीजन यहाँ पर यह है कि ये जो स्टॉक है वो फिलहाल में काफ़ी एक्सपेंसिव है। और सेकंड रीजन ये है कि मुझे लगता है कि न्यूलैंड लैब से काफ़ी बेटर अपॉर्चुनिटीज फार्मास्यूटिकल सेक्टर में एक बेटर वैल्यूएशन में फिलहाल में भी अवेलेबल है। तो मैं फिलहाल में न्यूलैंड लैब को अवॉइड करूंगा। तो क्या आपने न्यूलैंड लैब के स्टॉक में इन्वेस्ट किया है और जो टोटल एपीआई का सेगमेंट है इसके ऊपर आपका क्या अंडरस्टैंडिंग है, इसके रिलेटेड आप मुझे नीचे कमेंट में लिख के बता सकते हो, जिससे काफ़ी व्यूअर्स को हेल्प हो जाएगा। तो ये जो वीडियो है वो आपको कैसे लगा, आपका कुछ सजेशन होगा ये वीडियो के रिलेटेड, या स्पेसिफिकली आपको कुछ टॉपिक है इसके रिलेटेड और कुछ जानकारी चाहिए होगी, यानी ये जो एपीआई के बारे में मैंने आपको बताया इसको रिसर्च करने के लिए काफ़ी डिटेल से वो मैंने स्टडी किया है। जैसे कि न्यूलैंड लैब के जो ओल्ड कॉन कॉल से उसको मैंने रीड किया था। इसके अलावा जैसे कि आपको पता होगा कि मैंने और एक वीडियो डाला था जो आरती ड्रग्स का था, तो आरती ड्रग्स और न्यूलैंड लैब के जो एपीआईज है उसमें कुछ कॉमन एपीआईज है। जनरली जो प्राइम सेगमेंट है न्यूलैंड लैब का, यानी सिप्रोफ्लॉक्सासिन या लीवोफ्लॉक्सासिन, ऐसे जो एपीआईज है वो आप देखो तो आरती ड्रग्स भी मैन्युफैक्चर करता है, इसीलिए यहाँ पर कुछ कंपटीशन है। पर प्राइम सेगमेंट के अलावा न्यूलैंड लैब्स और भी कुछ जो एपीआईज है उनको मैन्युफैक्चर करता है जो Speciality segment में आ जाते हैं, या इसके अलावा आप देखो तो CMS segment में आ जाता है। तो यदि आपको न्यूलैंड लैब और आरती ड्रग्स का एक स्पेसिफिक कंपैरिजन का वीडियो चाहिए होगा तो इसके रिलेटेड आप मुझे नीचे कमेंट में लिख के बता सकते हो। ऐसा जो वीडियो है मैं आपके लिए वो आगे जाके क्रिएट करूंगा। भी मिलते रहे और ये वीडियो आप आपके फ्रेंड्स के साथ भी जरूर शेयर कीजिए, ताकि ऐसे जो मैंने डिटेल में एनालिसिस किया है न्यूलैंड लैब्स के रिलेटेड, जिससे उनको भी काफी बेनिफिट मिल जाएगा।